Hi friends, I am doctor Surekha Bhargava. हम बात करने जा रहे हैं आज fatty liver पर कि कैसे fatty liver हमें परेशान करता है। जब लीवर की fatty liver की बात आती है, ऐसा लगता है नहीं नहीं, जो लोग सिर्फ ड्रिंक करते हैं उन्हीं को ये रिस्क होता होगा, पर ऐसा नहीं है। क्या है fatty liver और कैसे इसमें मोदी केयर के फूड सप्लीमेंट्स आपकी मदद कर सकते हैं, ये बताने के लिए आज हमारे साथ जुड़े हैं आयुर्वेदाचार्य डॉक्टर रणवीर। उन्हीं से सीखते हैं। डॉक्टर साहब, over to you.
नमस्कार साथियों, अब हम बात करने जा रहे हैं fatty liver के संबंध में। साथियों, सबसे पहले समझना होगा fatty liver को समझने से पहले कि लीवर हमारे शरीर में क्या काम करता है। सबसे पहला काम तो हमारे शरीर में ये फूड को डाइजेस्ट करने का काम करता है। उसके साथ साथ में जो हमारी बॉडी में बाइल बनते हैं, पित्त बनता है, ये पित्त को बनाने का काम करता है। इसके साथ साथ में जो इन्फेक्शन है उनको से लड़ने का काम करता है, बॉडी को डिटॉक्सिफाई करने का काम करता है, बॉडी में कई तरह के प्रोटीन्स को बनाने का काम करता है, कई तरह के हार्मोन्स को बनाने में हेल्प करता है। तो लीवर हमारी बॉडी का सेकंड लार्जेस्ट ऑर्गन है और हम इसको इग्नोर नहीं कर सकते। लेकिन कई बार क्या होता है, बहुत ज्यादा तेली पदार्थ खाने की वजह से, बहुत ज्यादा हैवी फ्राइड फूड खाने की वजह से, या फिर आप कह सकते हैं बहुत ज्यादा दारू पीने की वजह से हमारा लीवर फैटी हो जाता है। और जब ये लीवर फैटी हो जाता है तो फिर grade one, grade two, grade three, grade four में आने आते धीरे धीरे लीवर सिरोसिस में कन्वर्ट हो जाता है और फिर आगे चल के समस्या बहुत विकराल रूप ले लेती है। तो ऐसा क्या करें कि हमारा लीवर फैटी होने ही ना पाए। सबसे पहली बात तो यह है कि आपको फैटी और स्पाइसी फूड्स को थोड़ा सा कंट्रोल में रखना चाहिए। दारू अगर पी रहे हैं तो दारू को निश्चित रूप से कंट्रोल में रखना चाहिए, दारू छोड़नी चाहिए। मैं कुछ लक्षणों की बात करता हूं, उससे थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा। अगर आपके पेट के दाएं भाग के ऊपरी हिस्से में दर्द बना रहता है तो आपको अपने लीवर को चेक कराने की जरूरत है। लगातार वेट आपका गिर रहा है तो आपको लीवर अपना चेक कराने की जरूरत है। कमजोरी महसूस होती है, लीवर चेक कराइए। अगर आंखों की या त्वचा पीली पड़ रही है, आंखों में पीलापन है या त्वचा पीली पड़ रही है, तो फिर आपको लीवर चेक कराने की जरूरत है। इसके साथ साथ में खाना आराम से डाइजेस्ट नहीं हो पा रहा है और पेट में सूजन आ रही है, पेट में आपको लग रहा है पानी सा भर रहा है, अगर इस तरह के लक्षण आपको दिखाई पड़ रहे हैं तो निश्चित रूप से fatty liver के सिम्टम्स हो सकते हैं। ये दो तरह का होता है, अल्कोहलिक भी हो सकता है, नॉन अल्कोहलिक भी हो सकता है। तो ऐसा नहीं है कि जो अल्कोहल ले रहे हैं सिर्फ उन्हीं को हो सकता है। नॉर्मल तरीके से अगर आप घर में खाना खा रहे हैं और आप नॉर्मल जीवन जीते हैं, अल्कोहल नहीं लेते हैं, तब भी आपको fatty liver हो सकता है। तो सजेशन क्या है? सजेशन ये है कि अगर आप एलोवेरा को लेते हैं, एलोवेरा बहुत बढ़िया काम करता है आपके लीवर के ऊपर। तो अगर आप एलोवेरा लेते हैं बीस एम एल सुबह, बीस एम एल शाम को, इसके साथ साथ में आप डिटॉक्स लेते हैं, एक गोली सुबह एक गोली शाम को, क्योंकि बॉडी को डिटॉक्सिफाई करता है ये। इसके साथ साथ में आप क्रिल ऑयल कैप्सूल लेते हैं। क्रिल ऑयल कैप्सूल लाजवाब तरीके से काम करता है fatty liver के ऊपर। एक कैप्सूल आपको दिन में एक बार खाने के बाद लेना है और गिलोय लेते हैं। चार प्रोडक्ट अगर आप लेते हैं तो आप देखेंगे fatty liver में बहुत आराम मिलता है इसमें, चाहे वो अल्कोहलिक हो और चाहे वो नॉन अल्कोहलिक हो, दोनों ही तरह के फैटी लिवर्स में अगर आप इन सप्लीमेंट्स को लेते हैं तो निश्चित रूप से आपको बहुत फायदा मिलता है। Thank you.
Fantastic, fantastic, amazing doctor साहब। और इतना आसान कहते हैं ना उपाय है, तो क्यों परेशान हो। लाखों लोगों को फायदा हो रहा है मोदी केयर के फूड सप्लीमेंट से, पर fatty liver में क्या मदद मिली है ये बताने के लिए राधिका जी हमारे साथ जुड़ी हैं। Over to you Radhika ji thirty second है आपके पास।
Thank you ma'am ma'am hello everyone good Modi के मॉर्निंग मेरा नाम राधिका महेश्वरी है एंड गाजियाबाद से बिलोंग करती हूँ। fatty liver की प्रॉब्लम मुझे बहुत ज़्यादा थी। मैं अगर कुछ भी स्पाइसी खाती थी तो मेरे को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी। पहले नहीं पता था तो टेस्ट करवाया था तो पता चला था। तो उसके बाद मेरे मुझे आ, मैंने मोदी केयर के सप्लीमेंट्स लिए जिसमें मैंने aloe vera giloy krill oil krill oil लिया था एंड डिटॉक्स। तो इन चारों प्रोडक्ट्स ने मुझे बहुत हेल्प करी और आज की डेट में ये मेरी प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो चुकी है। So thank you so much.
Amazing इतनी छोटी एज में आपको इतनी बड़ी प्रॉब्लम हुई थी और फिर वो आपने सॉल्व कर ली। सही समय पर सही फैसला फैंटास्टिक एक हमारे साथ एक और व्यक्ति जुड़े हैं, दीपक खरकवाल जी। आइए उनसे सुनते हैं उनका एक्सपीरियंस
सो, दोस्तों नमस्कार मेरा नाम दीपक खरकवाल है मैं उत्तराखंड देहरादून से बिलोंग करता हूँ। मैं सेल्स प्रोफेशन में था और ओवर नाइट सफ़र करना और होटल का खाना खाना इस सबसे क्या हो गया था मेरा पेट फूला फूला सा रहता जब डॉक्टर को दिखाया तो पता चला कि मैं fatty liver की तरफ़ जा रहा हूँ। तो दोस्तों फिर मुझे मोदी के सप्लीमेंट के बारे में पता चला। मैंने डिटॉक्स एलोवेरा क्रिल ऑयल और गिलोय लेना स्टार्ट किया दोस्तों और कुछ ही समय में मैं नॉर्मल हो गया और मैं अब पूरी तरह से फिट हूँ और मुझे आ, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है और मुझे बहुत फ़ायदा मिला इनसे। और आज बहुत सारे मेरे दोस्त हैं जिनको मैंने रिकमेंड किया क्योंकि सेल्स प्रोफेशन में बहुत सारे लोगों को जानता था जिनको ये सारी समस्या थी। आज सारे लोग बेनिफिट ले रहे हैं तो आप भी ले सकते हैं। Thank you very much.
Fantastic तभी तो सही कहा गया है कि सिर ठंडा रहना चाहिए, पैर गर्म रहने चाहिए, पेट नरम रहना चाहिए। और अगर इन फ़ूड सप्लीमेंट्स को लेकर के आप ये बेसिक चीज़ें कर सकते हैं तो क्यों नहीं किया जाए? बहुत बढ़िया दोस्तों ऑल दी वेरी बेस्ट.